हर्याणा में विदानसवा चुनाओ के बीच बीजेपी ने पिछले दो दिनों में दो बड़े सियासी दमाके किये बीतेकल यानी रविवार को जेजेपी के दो बिधायक और अम्माला की मेयर बीजेपी में शामिल हुई और आज भी पार्टी में दो जोएनिंग हुई है फत्यवाद के टोहना सीट से विधायक देवेंदर सिंग बबली और जेल अधिक्छत सुनील सागवान ने बीजेपी का दामन धामा है सागवान भॉंटसी जेल के अधिक्छकते और बीजेपी में शामिल होने के लिए उन्होंने अपने पत्स से इस्तिफ़ा दिया उनके पिता सत्पाल सागवान दो बार विधायक और हर्याना सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं खेर इस रिपोर्ट में बात करेंगे देवेंदर सिंग बबली के बारे में बबली की बीजेपी में कैसे एंट्री हुई क्योंकि लोकसवा चुनाओ में उन्होंने सिरसा से कॉंग्रेस की संसत कुमारी सेल्या के समर्थन में खूप प्रचार परसार किया था और माना जा रहा था कि वे कॉंग्रेस में शामिल भी होंगे लेकिन विदासवा चुनाओ के इतने नजदीक आकर कैसे देवेंदर बबली ने कॉंग्रेस सोल बीजेपी जोइन कर ली हमस्कार मैं हूं देवेश यादव और आप देख रहे हैं टीवी नाई लोकसवा चुनाओ में कॉंग्रेस संसत कुमारी सेल्जा की खुलकर मदद करने वाले जेजेपी विदायक और पूर मंत्री देवेंदर सिंग बबली टिकट बडबारे से ठीक पहले पलट गए अब तक चर्चा थी बबली कॉंग्रेस की टिकट की चाहा में थे और बीते दिनों से वे दिल्ली में कॉंग्रेस मुख्याले और सेल्जा के आवास पर डेरा डाले हुए थे बबली को उम्मीद थी कि समर्थन के बदले कुमारी सेल्जा उन्हें कॉंग्रिस का टिकट दिलवाएंगी लेकिन रेपोर्स के मुताविक देवेंदर सिंग बबली को कॉंग्रिस पार्टी ने टिकट देने से इनकार कर दिया बताय जा रहा है कि कॉंग्रेस निता चाहते थे कि बबली पहले पार्टी जोइन करें जिसके बाद उन्हें प्रित्याशी बनाने पर विचार किया जाएगा जबकि बबली की मांग थी कि पहले उन्हें टिकेट की गारंटी मिले और इस पर पार्टी की नेता तैयार नहीं हुए लियाजा दिवेंदर सिंग बबली ने आज पाला बदल लिया बीजबी जोइन करते ही उन्होंने पिंदर सिंगुड़ा का नाम लिये बगैर उन पर हमला भी बोला है और कहा है कि पहले सरकार रोहतक से चलती थी लेकिन पिछले दस सालों में भाईबती जबाद खतम हुआ है आज अर्याना प्रदेश बाईबते जबास से उपर उठा है परिवारबाद की रवनीज़ी उपर उठा है और एक सिर्फों सियम जो रोतक तक एक अर्याना सरकार नी थी वो रोतक सरकार थी बहराल देवेंदर सिंग बवली के बेक्ड़ाउंड के बारे में आपको बताएं तो पहले भी वे कॉंग्रेस में रह चुके हैं लेकिन 2019 के विदांसवा चुनाओं में उन्हें टिकट नहीं दी गई थी और इसके बाद उन्होंने जेजेपी जोइन कर ली लेहाजा जेजेपी ने उन्हें टिकट दिया और बड़े मार्जिन से उस समय के बीजेपी अध्यक्त स्वास बराला को हरा कर उन्होंने जीत दर्ज की बाद में जेजेपी बीजेपी ने गटफंदन की सरकार बनाई और दिसम्बर 2021 में जेजेपी के कोटिस से बबली को विकास एवम पंचायत मंत्री बनाई गया लेकिन बीजेपी से गटफंदन तूटने के बाद देवेंदर बबली ने अपनी पार्टी जेजेपी से दोरी बनार ले और कॉंग्रेस निताओं के संपर्क में आ गए इसके बाद कुमारी सेल्जा के लिए जम कर प्रचार प्रसार किया लेकिन विदानसवाच नाव से ठीक पहले एक बार फिर उन्होंना पल्टी मारी है और बीजेपी में शामिल हो गए हैं लेहाज़ देखना होगा कि क्या बीजेपी अब उन्हें टिकट देती है या नहीं आपकी इस रिपोड़ पर क्या रहा है हमें कमेंट बॉक्स ने जोग होता है साथ ही हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब परना नहीं को शुक्रेब